नहसकार कैसे हैं आप लोग आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे आज हम लोग बात करेंगे PhD एडमिशन 2021 के बारे में तो यदि आपने अब तक PhD में एडमिशन नहीं लिया है तो वीडियो को पूरा देखिएगा और यदि आप हमारे चैनल पे भली वारा हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लिजेगा सबसे पहले हम लोग सीटों की संख्या के बारे में बात करेंगे पहले नमबर पे बात करते हैं Faculty of Arts के बारे में यहाँ पे हिंदी में 14 सीटे हैं अंग्रेजी में 2 है, संस्कृत में 19 है, उर्दू में 4 है, म्यूजीक में 7 है, ड्रॉइंग एंड पिंटिंग में 2 है उसके बाद Faculty of Social Science में बात करें तो Economics में 2 है, Sociology में 4 है, History में सुला है, Public Administration में 6 है Geography में 14 है, Political Science में 18 है, Home Science में 6 है उसके बाद Faculty of Science में बात करें तो Chemistry में 14 है, Botany में सुला है, Geology में सुला है, Physics में 6 है, Mathematics में 6 है, Computer Science में 3 है और उसके बाद Faculty of Commerce and Management की बात करें तो ABAST में 6 है, और उसके बाद Business Administration में 4 है, EAFM इसमें 2 है और Management में 3 है Faculty of Education की बात करें तो Education में 16 सीटे हैं और Physical Education में 2 हैं उसके बाद Faculty of Law की बात करें तो Faculty of Law में Total 3 सीटे हैं यानि कुल सीटों की बात की जाए तो 211 सीट हैं आगे बात करते हैं यदि Candidate are advised to apply in the relevant subject for their post graduation only for the PhD program यानि कि आपका जिस subject में post graduation है उसी में आप इस डिकले apply करें इन्होंने पहले ही आपको सलाह दे दिया है आगे बात करें सीट की संख्या बढ़ाई भी जात सकती है घटाई भी जात सकती है तो सभी जगा करता है सभी इन्वसिटी में ऐसा ही रूल होता है लास्ट डेट की बात करें तो 15 सेप्टमबर तक आप ऑनलाइन कर सकते हैं यानि आपके पास परयाप्त समय है यदि examination fee and mode of payment की बात करें तब आपको यहां से जाकर के payment करना इस लिंक से इन्वसिटी का लिंक है website है www.uok.ac.in university of quota quota university जो की एक state university है राजस्थान में located है वहां से vacancy निकली है बहुत अच्छी university आपको करना है तो आपको form जरूर भरना चाहिए यदि fee की बात करें तो fee इन लोगों ने बहुत जादा रखा है जो कि इतना fee तो कभी भी नहीं होना चाहिए entrance examination fee for the PhD program meet 2500 देख लिए 2500 रुपे है जेनरल कैटोगरी के लिए और जो एसी स्टी और ओवी सी है उनके लिए especially जो एबल परसंस है यानि कि जो पी एच कैंडिडेट है उनके लिए 1000 रुप्या है तो मतलब कुछ ज्यादा इस इतना fee अगरे तो रखना नहीं चाहिए online के लिए लेकिन क्या कर सकते हैं यदि योग्यता की बात करें देन आपके पास minimum 55% marks होना चाहिए आपके master degree प्रोग्राम में और यदि आप ACST OVC है या फिर आप PH candidate है देन आपके पास minimum 50% marks होना चाहिए यदि आपने MFIL किया है तो MFIL में भी बिल्कुल same qualification चाहिए 55% या फिर याप ACST OVC है तो minimum 50% आपके MFIL में भी होना चाहिए आगे बात कर लेते हैं procedure for admission, the university shall follow the rules of the reservation policy, the syllabus of PhD entrance examinations shall consist 50% of research methodology as part 1 and 50% of subject specific as part 2 यानि कि आपका जो entrance examination होगा उसमें दो paper होगा, एक paper में आपसे research methodology पूछा जाएगा और दूसरे paper में आपसे subject related questions पूछे जाएगे 50-50, तो ध्यान रखिएगा, और 50% आपको minimum लाना होगा, entrance को qualify करने के लिए तभी आपको interview में बुलाए जाएगा All the candidates having UGC, CSIR, JRF, NET or ACET or Teacher Fellowship shall be exempted from PhD entrance test and will be called for interview, final selection shall be as prescribed in the Indies Regulations यानि कि आपके पास NET है, जारिफ है, चाहे वो CSIR का NET हो, UGC का NET हो, या फिर आपने state level का कोई test pass किया है, तब भी आप यहां से exempted रहेंगे, आपको यहां पे test देने की जरूरत नहीं होगी इसमें क्या करना, आपको interview के लिए आप एक proposal तयार कर लें और आपको proposal को ही basically interview में defend करना होता है, इस बात का ध्यान रखिएगा Final selection वहां की DRC committee करेगी, Departmental Research Committee या फिर Subject Research Committee होती है, वो दोनों decide करेगी नोटिफिकेशन था, कोटा बिश्वित दाला से शोध निद्शाले देख रहे हैं आप डायरेक्टर आफ रिसर्च इनवर्सिटी ओफ कोटा, स्टेट इनवर्सिटी हम मीलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए